हाई एव्रेवन आये समझते हैं स्केलर गोडिक्तर क्या होता है अगर वेक्टर मुल्टिप्लाई करो और स्केलर कॉंटिटी आ जाए तो उसको हम लोग बूलते हैं इसकेलर अगर यह हमारा एक वेक्टर है और यह वाला हमारा बी वेक्टर है इन दोलों के बीज का एंगल तो A vector dot B vector की value होती है A into B cos theta, मतलब हम लोग ने क्या किया यहाँ पर हम लोग ने B vector का वो component ले लिया जो X vector की direction में है, हम सभी को पता है B vector के दो component होंगे, एक इधर होगा B cos theta और एक component इधर होगा B sin theta, लेकिन हमको B cos theta चाहिए क्योंकि वो A की direction में है, इसका मतलब dot product क्या होता है magnitude of A vector and component of magnitude of B vector in the direction of A vector, यानि की B cos theta, तो formula बन गया A B cos theta. Hi everyone, आईए समझते dot product की properties का है, सबसे पहली बात यह क्या है, मतलब A vector dot B vector अगर लिखा है, इसको हम लोग B vector dot A vector भी कह सकते हैं, इसको हम लोग अदर multiply कर सकते हैं, distribute कर सकते हैं, यह बनेगा A dot B plus A vector dot C vector, इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं, इसके से हम लिख सकते हैं, इसके स of the two vectors to parallel or anti-parallel vector is the product of their magnitude, मतलब A B cos 0 या A B cos 180, तो उसका value या तो A B आएगा, या तो minus A B आएगा.